गुजरात के अमूल दूध के खिलाफ कर्नाटक और तमिलनाडु के बाद अब Maharashtra में आवाज उठने लगी है। कर्नाटक के नंदनी और तमिलनाडु के आविन दूध ब्रांड को बचाने के लिए अमूल दूध के खिलाफ मुहिम शुरू हुई थी और अब ऐसी ही मुहिम Maharashtra में भी शुरू हो रही है और अब इस बार आवाज बीजेपी के अंदर से उठी है। आखिर क्या है पूरा मामला, देखिए ये रिपोर्ट।
अमूल दूध के खिलाफ लड़ाई कर्नाटक और तमिलनाडु के बाद अब Maharashtra तक पहुँच गई है। कुछ दिनों पहले कर्नाटक में अमूल दूध के खिलाफ वहाँ के स्थानीय मिल्क ब्रांड नंदनी को बचाने के लिए लोग सड़कों पर उतरे थे। विधानसभा चुनाव में भी ये बड़ा मुद्दा बन गया था। बीजेपी को बैकफुट पर आना पड़ा और चुनाव में नुकसान भी उठाना पड़ा। इसके बाद तमिलनाडु में आविन दूध ब्रांड को बचाने के लिए अमूल दूध के खिलाफ मुहिम शुरू हुई। अमूल दूध से जुड़े आनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड पर आरोप है कि ये अपनी मार्केटिंग और दुग्ध उत्पादक किसानों को ज्यादा पैसे देने का लालच देकर स्थानीय दूध ब्रांड के बाजार को ध्वस्त करने पर तुला हुआ है। अब अमूल दूध के खिलाफ Maharashtra में बीजेपी के दिग्गज नेता और राज्य के दुग्ध विकास मंत्री Radhakrishna Vikhe Patil ने मोर्चा खोल दिया है। पाटिल ने राज्य के दूध उत्पादक संघों से अपना अस्तित्व बचाने के लिए अमूल के खिलाफ खड़े होने की अपील की है। इसके अलावा मंत्री विखे पाटिल ने Maharashtra सरकार से भी अपील करते हुए कहा है कि जिस तरह से कर्नाटक और तमिलनाडु की सरकारों ने अमूल के खिलाफ नीति अपनाई है, वैसी ही नीति Maharashtra सरकार भी अपनाए। गोकुल दूध संघ के अध्यक्ष के साथ Maharashtra के दूध व्यापार के सामने आने वाली चुनौतियों पर चर्चा के बाद अब मंत्री विखे पाटिल राज्य के महानंद दूध संघ के साथ भी चर्चा करने वाले हैं। आपको बता दें कि अमूल टोंड दूध जहां चौवन रुपए प्रति लीटर मिलता है, तो वहीं कर्नाटक का नंदिनी दूध सिर्फ उनचालीस रुपए लीटर बिकता है। दरअसल नंदिनी दूध और दही की कीमत कम होने की वजह वहां की सरकार की तरफ से इस पर दी जाने वाली सब्सिडी है। दूध दही आम जनता के लिए जरूरी प्रोडक्ट्स माने जाते हैं, इसीलिए वहां की सरकार इसकी कीमत को नियंत्रित रखने के लिए दूध उत्पादकों को सब्सिडी देती है। यही वजह है कि न सिर्फ बेंगलुरु के 70 फीसदी मिल्क मार्केट पर बल्कि सात राज्यों तक नंदिनी का बाजार फैला हुआ है। तमिलनाडु में भी अमूल वहां के किसानों से ज्यादा दाम में दूध खरीदकर और तरह-तरह के लालच देकर वहां के स्थानीय ब्रांड आविन के उत्पादों को दूध बेचने से रोक रहा है। अमूल ने तमिलनाडु की सीमा के पास आंध्र प्रदेश में एक प्लांट तैयार किया है। इस प्लांट से वो तमिलनाडु के बाजार में घुसने की कोशिश कर रहा है। अब इसके बाद अमूल ने Maharashtra में भी इसी तरह अपने बाजार का आक्रामक विस्तार शुरू कर दिया है। इनसे निपटने के लिए Maharashtra के दुग्ध विकास मंत्री Radhakrishna Vikhe Patil ने कर्नाटक और तमिलनाडु के ही तर्ज पर दूध उत्पादक संघों को एक होने और सरकार को स्थानीय दूध उत्पादकों के पक्ष में संरक्षणात्मक भूमिका अपनाने की अपील की है। db live ki report.